Hello everyone, welcome to PHARMAROCKS YouTube channel. PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे डेफ्लाज़ाकोर्ट टैबलेट के बारे में। तो हम सीखेंगे उसके बेसिक यूज के बारे में कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशन को ट्रीट करने के लिए डेफ्लाज़ाकोर्ट यूज़ किया जाता है, उसके डोज के बारे में सीखेंगे, जानेंगे उसके side effect and warning and contraindications के डिटेल स्टडी करेंगे और सीखेंगे कि कौन से अलग-अलग मेडिकल कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए डेफ्लाज़ाकोर्ट के टैबलेट यूज़ किए जाते हैं जो अलग-अलग स्ट्रेंथ में होते हैं, जैसे कि 6 मिलीग्राम की स्ट्रेंथ में भी उसके टैबलेट्स अवेलेबल होती है और साथ ही साथ 30 एम जी में भी ये अवेलेबल होता है। तो जानते हैं डिटेल में डेफ्लाज़ाकोर्ट के बारे में। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PHARMAROCKS. Subscribe करें हमारा चैनल PHARMAROCKS, सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, मेडिसिन कोर्स के अंदर कि आप कौन सी दवा उसमें यूज़ करेंगे, उनके dose, side effect, warnings, contraindications, वो भी एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें या फिर PHARMAROCKS की ऐप को डाउनलोड करें। कॉन्टैक्ट नंबर है 9016312020। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अब समझते हैं डेफ्लाज़ाकोर्ट के बारे में। तो ये ऐसे क्लास का मेडिकेशन है कि जिसको हम स्टेरॉइड्स कहते हैं, और ये मेडिकेशंस के पास दो तरह की प्रॉपर्टी है। एक है वो इम्यूनोमॉड्यूलेटरी एजेंट के तौर पे काम करता है और साथों साथ एंटी इन्फ्लेमेटरी, अ, उसके पास एक्शन भी है, जिसके कारण ये क्या करता है कि जो सूजन और सूजन के कारण होने वाले जो दर्द होते हैं उसको कम करता है। फिर जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स होता है उसको भी ये मेडिकेशंस ठीक करते हैं, जैसे कि जो इम्यूनोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होते हैं या फिर जो इन्फ्लेमेटरी कंडीशंस जो हम कहते हैं कि जहाँ पे आपके शरीर के अंदर सूजन है, कहीं पे भी सूजन है आपके शरीर में, तो उसको कम करने का काम करेगा ये डेफ्लाज़ाकोर्ट टैबलेट। तो, अ, स्टेरॉइडल मेडिकेशन है, तो ये खास आप ध्यान रखें। अ, उसके बेसिक यूज़ के बारे में समझे तो स्पेशली, अ, डेफ्लाज़ाकोर्ट जो है वो इन्फ्लेमेशन जहाँ पे आपके शरीर में होता है या फिर जो ऑटो इम्यून कंडीशंस होती है वो दोनों को ट्रीट करने के लिए, अ, यूज़ किया जाता है। ऐसे मेडिकल कंडीशन कि जहाँ पे आपके शरीर के अंदर इन्फ्लेमेशन है, सूजन है, या फिर आपको कोई ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है, जैसे कि आर्थराइटिस की कंडीशन है कि जिसको हम गठिया रोग भी कहते हैं, वात रोग भी कहते हैं, तो उसको ठीक करता है ये मेडिकेशन। और ये क्या करता है कि, अ, जो सूजन होती है आपके शरीर के अंदर, जिसको स्वेलिंग भी हम कहते हैं, फिर रेडनेस हो जाती है जहाँ पे स्वेलिंग होता है वहाँ पे, फिर दर्द भी होता है, तो, अ, वो सभी को कम कर देते हैं। Because जो इन्फ्लेमेशन के लिए रिस्पॉन्सिबल जो मेडिएटर्स होते हैं, केमिकल्स जो रिलीज होते हैं, उनकी इफेक्ट को ब्लॉक करके ये मेडिकेशन जो है वो काम करते हैं, जो स्पेशली रिस्पॉन्सिबल बनते हैं इन्फ्लेमेशन के लिए। तो इस तरह से आपको ये, अ, मेडिकेशन रिलीफ देता है।
इन्फ्लेमेशन के अलग अलग सिम्टम्स में से और आपका दर्द वगैरह कम करता है। तो उसके दो वर्जन है, एक छः मिलीग्राम के टैबलेट अवेलेबल है और थर्टी एम जी का भी उसके डोजेस फॉर्म अवेलेबल है। इवन बारह एम जी में भी उसके टैबलेट्स जो है वो मार्केट में अवेलेबल हो रही है, खासकर अनकोटेड टैबलेट्स रहते हैं। तो अब उसके बेसिक यूज़ के बारे में हम डिटेल में समझे तो जो एक्यूट इंटरस्टिशियल नेफ्राइटिस की जो कंडीशन कहते हैं कि जो आपके किडनी के अंदर जो नेफ्रॉन का भाग होता है वहाँ पे आपको सूजन है। फिर एनाफाइलैक्सिस जो कंडीशन अचानक से होती है कि सडनली आपके बॉडी के अंदर एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप हो रहे हैं, उसके कारण सूजन हो रही है, पेन हो रहा है, स्वेलिंग हो जाती है चेहरे पे, तो उसको ठीक करता है ये मेडिकेशन। अस्थमा के जो सिम्टम्स होते हैं उसको भी ट्रीट करने में हेल्प करता है। फिर जो ऑटो इम्यून एनीमिया की जो कंडीशन कहते हैं, क्रॉन्स डिसीज है, डर्मेटो मायोसाइटिस की जो कंडीशन है, फिर आइडियोपैथिक थ्रोम्बोसाइटोपेनिक पुरपुरा की जो कंडीशन हम कहते हैं, फिर जुवेनाइल क्रोनिक आर्थराइटिस की जो कम एज के बच्चों के अंदर जो खासकर आर्थराइटिस जो देखने को मिलता है, गठिया रोग देखने को मिलता है, उनको भी ये मेडिकेशन यूज़ की जाती है। फिर सीवियर हाइपर सेंसिटिव रिएक्शंस जब होते हैं कि जिसको हम एनाफाइलेक्सिस भी कहते हैं, तो उसके इलाज में भी डेफ्लाज़ाकोर्ट यूज़ किया जाता है। फिर इम्यूनोसप्रेशन के तौर पे ट्रांसप्लांटेशन के दौरान जो है वो यूज़ किया जाता है। फिर एक्यूट एंड लिम्फेटिक जो ल्यूकेमिया की जो कंडीशन, जो ब्लड कैंसर एक तरह की हम कंडीशन कहते हैं। फिर मेलिग्नेंट लिम्फोमा, मतलब कि जो कैंसर होते हैं, तो कैंसर में भी ये मेडिकेशन जो है वो यूज़फुल साबित होती है। इसके अलावा भी उसके बहुत सारे यूज़ है, जैसे कि मल्टीपल माइलोमा के वो भी एक टाइप का कैंसर है। फिर मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की कंडीशन, रूमेटॉइड आर्थराइटिस की जो एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर की, वहाँ पे भी आपके जो जॉइंट्स होते हैं वहाँ पे सूजन, पेन, दर्द वगैरह की कंडीशन होती है। फिर पॉलीमाइग्लिया रूमेटिका की जो कंडीशन है, नेफ्रोटिक सिंड्रोम से पेम्फिगस की कंडीशन है, पॉलीआर्टराइटिस नोडोसा की कंडीशन, या फिर पायोडर्मा गैंग्रीनोसम की कंडीशन, सार्कोइडोसिस की कंडीशन, फिर एसएलई की जो कंडीशन है जो हम कहते हैं कि सिस्टमिक ल्यूपस इरिथेमेटोसिस को जो कंडीशन हम कहते हैं, अल्सरेटिव कोलाइटिस की कंडीशन, तो ये सभी मेडिकल कंडीशंस को और ट्रीट करने में हेल्प करता है डेफ्लाज़ाकोर्ट टैबलेट। मतलब कि बहुत सारे मेडिकेटेड यूज़ है उसके, because ये एक स्टेरॉइड क्लास का मेडिकेशन है कि जिसके कारण मल्टीपल उसके आपको यूज़ देखने को मिलते। तब उसके मैकेनिज्म हम देखें तो कैसे ये मेडिकेशन काम करता है, तो ये स्पेशली जो ग्लूटो ग्लूकोकॉर्टिकॉइड रिसेप्टर होते हैं, उनके थ्रू अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देता है और एंटी इन्फ्लेमेटरी और इम्यूनोसप्रेसिव इफेक्ट देता है कि जिससे जो सूजन, पेन, दर्द के जो मेडिएटर्स होते हैं या फिर जो ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स जो होते हैं, उनकी भी सीवियरिटी को ये मेडिकेशन कम करती है और अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन देती है। उसके डोज के बारे में हम समझे तो जो इनिशियली जो डोज होता है वो 60 ले से लेकर 120 मिलीग्राम पर डे होता है कि जब भी ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाती है तो शुरुआत में ये डोज दिया जाता है 60 से लेकर 150 फिफ्टी पर डे या फिर जो मेंटेनेंस डोज से भी आप ट्रीटमेंट स्टार्ट कर सकते हैं कि वो है 6 से लेकर 18 एमजी पर डे। तो ये जो टैबलेट है 6 मिलीग्राम के, ये पेशेंट खासकर दिन में तीन बार ले सकता है या फिर दिन में दो बार भी वो यूज़ कर सकते हैं। या फिर अगर कंडीशन ज़्यादा ख़राब है तो उस वक्त थर्टी मिलीग्राम के टैबलेट दिन में दो या तीन बार पेशेंट खा सकता है। चिल्ड्रंस के लिए हम बात करें तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव से लेकर one point five milligram पर केजी पर डे के हिसाब से या फिर अल्टरनेटिव डे पे उसका डोज बच्चों को दिया जाता है। उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स है, जैसे कि नेजोफेरिंगाइटिस, मतलब कि आपका जो थ्रॉट का भाग है, कि आप यहाँ पे जो थ्रॉट का भाग देखो या फिर आपका जो नज़ल पासेस का ये जो एरिया होता है तो वहाँ पे आपको इन्फ्लेमेशन करवा सकते हैं और उसके कारण आपको और रनी नोज के सिम्टम्स डेवलप हो सकते हैं, सॉर थ्रॉट डेवलप जैसा होना, मतलब गले में खराश होना, फिर सिर दर्द वगैरह होना, तो ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं उसके कारण। फिर आपकी भूख बढ़ सकती है because ये स्टेरॉइड है, तो स्टेरॉइड्स की एक साइड इफेक्ट रहती है कि ये भूख बढ़ाती है आपकी, आपका वेट गेन हो सकता है, फ्रीक्वेंट यूरिनेशन मतलब कि बार बार पेशाब करना जा करने जाना पड़े, ऐसा कई बार फील होता है। कुशिंग सिंड्रोम हो सकता है, कफ या फिर एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ कि आपके बालों का जो है वो विकास एबनॉर्मल हो सकता है ये मेडिकेशन के, जिसको एबनॉर्मल हेयर ग्रोथ कहा जाता है। और कुछ केसेस में ओबेसिटी जैसे साइड इफेक्ट, मतलब कि आपका वेट गेन होना और उससे आप ओबेसिटी जैसा जो है वह फील करते हैं। अब उसके कुछ कॉन्ट्रा इंडिकेशन से, मतलब कि कब आप ये मेडिकेशन को ना खाए, तो अगर आप प्रेग्नेंट है तो प्रेग्नेंट के डोज के दौरान यूज़ ना करें। अगर आपकी किडनीज ख़राब है या फिर आपके किडनी डिसीज़ है तो प्रॉपर प्रिकॉशंस के साथ ही यूज़ की जाती है या फिर उसको अवॉइड किया जाता है। फिर आपको स्टेरॉइड की हाइपर सेंसिटिविटी है, फिर आपको इनएक्टिव ट्यूबरक्लोसिस है या फिर अनट्रीटेड ट्यूबरक्लोसिस, मतलब कि टीबी के दौरान ये मेडिकेशन यूज़ ना करें। हर्पिस सिम्प्लेक्स इन्फेक्शन है आपके आँखों का या फिर आपको इन्फेक्शन है आँखों के अंदर या फिर कहीं पे भी आपकी बॉडी में फंगस के कारण, तो भी ये मेडिकेशन को यूज़ ना करें। और आपके शरीर के अंदर थायराइड हार्मोन्स का लेवल कम है तो भी डेफ्लाज़ाकोर्ट को लेना अवॉइड करें। तो ये सभी कंडीशंस में डेफ्लाज़ाकोर्ट को यूज़ नहीं की जाती। और एक और चीज़ ये कि अगर कोई भी साइड इफ़ेक्ट ज़्यादा ख़राब हो रही है तो भी ये मेडिकेशन को ना ले, कोई एलर्जिक रिएक्शंस डेवलप हो रही है या फिर ये मेडिकेशन लेने के बाद आप अनकंफर्टेबल फील करते तो भी आपके डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट को बता के मेडिकेशन चेंज करनी चाहिए। तो ऐसे ही सीखे मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में उनके यूज़ क्या होते हैं, dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में PHARMAROCKS के ऊपर। तो कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप करें nine zero one six three one two zero two zero पे। तो कोर्स एक्सेस करें ऐप ऊपर हमारी PHARMAROCKS, Android user Android app download कर सकते हैं, iPhone यूज़र ऐप स्टोर से लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करें, लिंक हमने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। Good luck and all the best.